हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि Windows 8 में Windows 8 Tiles को कैसे Move किया जाता है और उनका Size कैसे Change किया जाता है। जब भी आप Windows 8 को ओपन करते हैं तो सबसे पहली स्क्रीन जो आपके सामने अपीयर होती है वो है स्टार्ट स्क्रीन, और स्टार्ट स्क्रीन में आपके सामने बहुत सारी Tiles अपीयर होती हैं, लेकिन हर यूज़र की अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग उन Tiles में से कुछ Tiles किसी यूज़र के लिए इम्पोर्टेंट हो सकती हैं, जबकि कुछ Tiles किसी दूसरे यूज़र के लिए। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन Tiles को Move भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इनका Size भी Change कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि Windows 8 में Windows 8 Tiles का Size कैसे Change किया जाता है। Windows 8 में Windows 8 Tiles बेसिकली दो Size में अवेलेबल हैं। एक है वन इंटू वन यानी कि मैथमेटिकल स्क्वायर के फॉर्म में, जिसकी लेंथ और विड्थ बराबर होती है, और दूसरी टाइल जो अवेलेबल है वो है वन इंटू टू Size, यानी कि जिसकी हाइट और विड्थ वन इंटू टू रेशियो में अवेलेबल होती है। तो चलिए अपने Windows 8 कंप्यूटर के ऊपर जाकर पहले हम Tiles के Size को Change करना सीखते हैं, फिर उसके बाद हम उनको Move करना सीखेंगे। तो देखिए मैं अपने Windows 8 कंप्यूटर के ऊपर आ गया और यहाँ पे स्टार्ट स्क्रीन में हमारे पास विंडोज Tiles अवेलेबल हैं जो कि दो Size में है। एक Size वन इंटू टू रेशियो में रेक्टेंगुलर फॉर्म में है और दूसरा जैसे कि इंटरनेट एक्सप्लोरर जो कि वन इंटू वन यानी कि जिसकी लेंथ और विड्थ बराबर है, वो आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। अब मान लीजिए कि ये मेल वाली टाइल जो वन इंटू टू Size में इस समय हमारे स्टार्ट स्क्रीन में है, मैं इसको Change करना चाहता हूँ वन इंटू वन टाइल Size में, तो मैं इसको राइट क्लिक करूंगा और इसे राइट क्लिक करते ही हमारे सामने बॉटम से एक बार अपीयर होगा और इस बार में देखिए हमारे पास ऑप्शन है स्मॉलर, और मैं इस स्मॉलर ऑप्शन को क्लिक करता हूं तो देखिए ये मेल टाइल हमारे पास वन इंटू वन Size में हमारी स्क्रीन पे अब अपीयर हो रही है। और देखिए इसी तरीके से हमारे पास एक टाइल है स्टोर टाइल, जो कि हमारे पास वन इंटू वन रेशो में हमारे स्टार्ट स्क्रीन पे अवेलेबल है। मैं इसको राइट क्लिक करता हूं और ऐसा करते ही देखिए बॉटम से अगेन हमारे पास एक बार अपीयर हो गया और यहाँ पे देखिए ऑप्शन है लार्जर, मैं इसको क्लिक करता हूं तो हमारा स्टोर टाइल देखिए आपको वन इंटू टू रेशो में आपकी स्टार्ट स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। तो अभी हमने सीखा कि हम अपने स्टार्ट स्क्रीन में स्टार्ट Tiles को कैसे Resize कर सकते हैं या उसका Size कैसे Change कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सीखते हैं कि हम इन Tiles को एक जगह से दूसरी जगह इस स्टार्ट स्क्रीन पर कैसे Move कर सकते हैं।
आपकी स्टार्ट स्क्रीन में जो ये लेफ्ट साइड है, ये आपकी स्टार्ट स्क्रीन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इसका कारण ये है क्योंकि जब भी आप स्टार्ट स्क्रीन को ओपन करते हैं या Windows 8 स्टार्ट होता है तो ये लेफ्ट साइड ही आपको सबसे पहले अपीयर होती है। तो आप अगर चाहते हैं कि आपकी सबसे इंपॉर्टेंट Tiles इस लेफ्ट साइड पे हों और ऐसी Tiles जिन्हें आप कम यूज करते हैं उनको आप राइट साइड पे Move करवाना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इस स्काई ड्राइव टाइल को यहाँ से इस मेल टाइल के साथ वाली जगह पे Move करवाना चाहता हूँ, तो मैं इसको जस्ट यहाँ से ड्रैग करूंगा और देखिए इसको मैं यहाँ पे कहीं पे भी ड्रॉप कर सकता हूँ। तो देखिए मैं इसको यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ। तो देखिए ये स्काई ड्राइव टाइल हमारी लेफ्ट साइड पे Move कर गई है। इसी तरीके से अगर आप इस स्टोर Tiles को Move करवाना चाहते हैं अपर साइड पे तो आप इसको अगेन ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। या इसी तरीके से आपकी स्टार्ट स्क्रीन पे अगर आप राइट की ओर जाएंगे तो यहाँ पे और भी बहुत सारी Tiles हैं। अगर आप इनमें से कोई भी टाइल को लेफ्ट साइड पे Move करवाना चाहते हैं तो आप उसको जस्ट यहाँ से ड्रैग कीजिए और जहाँ पे आप इसको रखना चाहते हैं वहाँ पे आप इसको ड्रॉप कर दीजिए और इतनी आसानी से आप इन Tiles को अपनी स्टार्ट स्क्रीन में एक जगह से दूसरी जगह Move करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम Windows 8 Tiles के Size को कैसे Change कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पे हम उनको कैसे अपनी स्टार्ट स्क्रीन में एक जगह से दूसरी जगह Move करवा सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.